नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, शिवलिंग पर जल कैसे चढ़ाएं? बहुत लोगों को शायद ये ज्ञान नहीं है कि शिवलिंग पर जल कैसे चढ़ाना चाहिए और क्या-क्या नियम का पालन करना चाहिए। दोस्तों, शिव भगवान को श्रृंगार बहुत पसंद नहीं है। शिव भगवान को सिर्फ सच्चाई, मन, श्रद्धा और भाव पसंद है। आपके अंदर के भाव कैसे हैं, आपके अंदर शिव भगवान के प्रति पूजा करने के प्रति श्रद्धा कैसी है, ये शिव भगवान के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन शिव भगवान, अगर आप शिवलिंग पर जल चढ़ाते हैं तो जल ग्रहण करने से पहले शिव भगवान अपने परिवार और गणों का ध्यान रखते हैं। तो शिव भगवान के ऊपर जब जल चढ़ाएं तो सबसे पहले ये सावधानी आपको जरूर बरतनी है अगर आप जीवन में प्रोग्रेस चाहते हैं, तरक्की चाहते हैं। सबसे पहले आप स्टील के लोटे, ज़्यादातर कोशिश करें कि स्टील के लोटे से जल चढ़ाएं और स्टील के लोटे में चांदी का सिक्का या थोड़े से चीनी के दाने या कच्चे दूध की कुछ बूंदें जरूर डाल लें। सबसे पहले आप गणेश जी के राइट हैंड के पास थोड़ा सा जल, ओम गुरु देवाय नमः, ओम गुरु देवाय नमः, ओम गुरु देवाय नमः। जिस गुरु ने ये बताया कि ये कौन है, ये शिवलिंग का महत्व क्या है, गणेश जी कौन है, शिव कौन है, नंदी कौन है, तो सबसे पहले उसी का स्मरण हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो आपने सबसे पहले गणेश जी के राइट हैंड की तरफ थोड़ा सा जल चढ़ाना है। उसके बाद गणेश भगवान के ऊपर जल चढ़ाना है। ओम गंग गणपते नमः, ओम गंग गणपते नमः, ओम गंग गणपते नमः। गणेश भगवान के बाद पार्वती माता जी के ऊपर आप जल चढ़ाएं, पार्वती माता का स्मरण करें और पार्वती माता जी के ऊपर थोड़ा सा जल चढ़ा दें। उसके बाद पार्वती माता के राइट हैंड की तरफ शिव भगवान के सबसे महत्वपूर्ण अंश हैं वीरभद्र देव। वीरभद्र भी शिव भगवान के गणों में ही आते हैं, जिन्होंने प्रजापति दक्ष का सर भी धड़ से अलग किया था। वो वीरभद्र जो कि शिव भगवान के आदेश मिलने के बाद उनको रोक पाना साक्षात विष्णु भगवान के लिए भी शायद संभव ना हो। तो आपने वीरभद्र देव का ध्यान करके, वीरभद्र देवता के का नाम लेकर के उनके पार्वती माता के राइट हैंड में थोड़ा सा जल चढ़ाना है। फिर उसी से थोड़ा सा राइट में ओम कुबेर देवाय नमः, तीन बार बोलना है, ओम कुबेर देवाय नमः, ओम कुबेर देवाय नमः, ओम कुबेर देवाय नमः, और थोड़ा सा जल अर्पित करना है। उसके बाद कार्तिक भगवान के ऊपर ओम कार्तिकेय नमः, कार्तिक भगवान के ऊपर जल चढ़ाना है। उसके बाद आपने नंदी भगवान के ऊपर थोड़ा सा जल चढ़ाना है। फिर नाग देवता वासुकी देव के ऊपर थोड़ा सा जल चढ़ाना है, जो कि शिव भगवान के गले की शोभा बढ़ाते हैं। वासुकी, जो कि शेषनाग के बाद माता कद्रू के सबसे प्रतापी पुत्र हुए हैं, सबसे प्रतापी पुत्र हुए हैं नागों में जो सबसे श्रेष्ठ हैं। शेषनाग के बाद सबसे श्रेष्ठ वासुकी को ही माना गया था, जिनके जिनके शरीर से पर्वत का मंथन करके, समुद्र का मंथन करके बहुत सारे अमूल्य चीजें प्राप्त हुई थी, तो वासुकी देवता ही थे। तो वासुकी देवता के ऊपर थोड़ा सा जल चढ़ाना है, तद पश्चात शिव भगवान के ऊपर जल चढ़ाना है। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंध्यम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। आपने तीन बार या बारह बार इस मंत्र का जाप करके जल चढ़ाना है। जिसको महामृत्युंजय मंत्र याद ना हो, ओम सोम सोमेश्वराय नमः का तीन बार जाप करके जल चढ़ाए और एक देसी घी के जोत जलाकर गणेश भगवान, शिव भगवान और पार्वती माता की आरती करे, माथा टेके और पांच मिनट आंख बंद करके वहीं पर मेडिटेट करे। दोस्तों, ये बहुत ही प्यारा प्रोसीजर मैंने आपको बताया है। अगर आपने इसको फॉलो कर लिया तो एक महीना, दो महीना, तीन महीने बीतेंगे और आप मुझसे मिलने जरूर आओगे। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।